बहुत बुरा रोग लगा है तुझे ये रोग सौ में से सिर्फ एक और उत को होता है रोग लगा है मुझे? हाँ बीदी, इस रोग से मर जाते हैं क्या बीदी? वो नहीं पता, पर मुझे इतना पता है, ये रोग बहुत खतरनाक है और लोग तो इसके बारे में बात भी नहीं करते और इसके रोगी के पास भी नहीं जाते बल्कि बहिशकार कर देते हैं उसका शुकर रे बहुत बहुत की ये बात तुन्हें किसी को नहीं बताए सिर्फ मुझे बताए, वहना पुरे तुलसीपूर में तुफाने खड़ा हो जाता ये रोग मुझे क्यों लगा दिदे, तु समझेया खाते हूँ भल खाते हूँ, धूत में फिर्थी हूँ, मुरा ख्यार रग्य अपनी सेहत का मौन्दिता, ये रोग शरीर का नहीं है ये किसका रोग है? दुर्गा मा का अभिशाप है तुझे जाने अन जाने में ही सही पर बहुत बड़ा पाप किया है तुन्हे जिसके कारण तुझसे खुश नहीं है दुर्गा मा दुगा मा का अभिशाप? अब माँ बाबा का अपमान होगा, तेरी कारण वो बेघर हो जाएंगे, श्राप तो लगेगा ना तुझे? या कही थी थी तू? कि बॉन्दिता तुछ सबसे ज़्यादा प्यार करती है, मान लिया ना तुने, कि तू गलत थी? मान लिया मा और समझ भे लिया कि मैं कितनी गलत थी? ने तो यही सोचती थी कि बॉन्दिता सर्फ अपने संपोर्ना दीदी से प्यार करती है, पर ने वो तो सर्फ अपने ससुराल वालों से प्यार करती है, उस त्री लोचन रोईaden चौधरी से प्यार करती है इसलिए खह रहे हो संपूर ना कि कुछ कर क्योंकि कल सुभह बॉंदित अपने पती बाबू को जाके सब सच-सच बता देगी फिर वो हमें इस हवेली से निकाल फेकेंगे और वो दिन दूर नहीं तेरा छोट और तेरे रास का परदा फाश हो जाएगा नहीं मा वो रात वाला राज किसी के सामने नहीं आना चाहिए परना इस हवेली में तो क्या दुलसिपुर और आसपास के सौ गाउं में भी मुझे जगा नहीं मिलेगी ऐसा ना हो इसलिए जो मैं कहरी धियान से सुनना इस बात को कांड बांद ले कि बॉन्दिता अब तेरी दुश्मन है अगर तुझे ताकतवर बनना है तो बॉन्दिता को तुझे कमजोर बनाना होगा जान लगानी पड़ेगी तुझे ताकि अनेरुद बाबो और बॉन्दिता एक ना हो सके कर पाएगी ना तो पर बॉन्दिता अगर इसे रोकना है ना तो एक उपाए है तो बताना कि दी बताना अगर कुछ दवा है तो खड़ भी में होगी तो ना आग बन करके पी जाओंगी मैं हाँ बॉन्दिता जरूर दोंगी मैं दवा तुझे पर इसकी दवा खाने की नहीं करने की है तुझे वो सब करना होगा जो मैं कहूंगी मेरी कही बात को माने की तू तो देखना चार-पांच दिन में ये रूब और तेरा दर बिलकुल गाय बोजाएगा हाँ देदी बताना क्या करना है जैसा तू कहेंगे ऐसा सब करूंगी मैं ठीक है सबसे पहली और सबसे दिहान रखने वली बात इसके बारे में किसी आदमी को नहीं बताना है तुझे और जितना हो सके ना दूर रहा आदमी से इस समय किसी पुरुष का साया नहीं पढ़ना चाहिए तुझ पर और ना ही तेरा साया पढ़ना चाहिए किसी पुरुष पर और ना महाफाफ हो जाएगा मौन्दिता बढदीता यही तो सबसे बड़ी बात है जो तुझे ध्यान रखना है इसके बेना कोई भी उप्चार असर नहीं करेगा बल्कि तेरा रोग भरता जाएगा बादीता, बाकि तेरी इच्छा है, दूसरी जरूरी बात, आप बिल्कुल पुझा पाथ नहीं करना है तुझे, आर्ती तुलसी पे जल चनाना इस सबसे दूर रहना है तुझे, वरना दुर्गा मा और नाराज हो जाएंगे तुझे, और तेरा दर्द बहुत जादा बर जाएगा, पर मेरा तो दिन ही रुखका मा के आदी से शुरू होता, पर अभी तु बिल्कुल पुझा पाथ नहीं कर सकती, और सुझे, तीसरी जरूरी बात, घर से बिल्कुल बहार्ण नहीं जाना है तुझे, अपने विद्याले भी ने, सच कहूं तो कमरे से भी बहार नहीं जा सकती तुझ बाणदिता, वरना सब को पता चल जाएगा तेरे इस रोग के बारे में, और सब बहिशकार कर देंगे तेरा, और क्या जाने, तेरे पती बाबु का भी, इसलिए हर समय तुझे अपने कमरे में रहना होगा, बाणदिता कमरे में रहोगी तो काकर जुझे, पती बाबु, और सब पूछने नहीं आएगे, यू रह रहे हो पूरे दिन अंदर, और तूरे का किसी आदमी को नहीं बता सकती, तब क्या करूंगी में दीदी, कैसे समझाओंगी मैं सब को बताना, वो तो कोई भी बहान बना देना, क् तो कि अगर चुटकारा पाना है ना तुझे इस दर्थ से, तो सब से चुपाना ही पड़ेगा इस रोख को, अगर मैं यह सब ठीक से करूंगी दीदी, तो तब चला जागा ना मेरा, कुल बैना रुख जागा ना दीदी, पाहू! चुप करूंगी पाहू! क्या का था मैंने? पूजा पाठ और आद्मियों से दूर रहना तो क्या करूं दीदी? तो एक काम कर, बिस्तर में लेज़ जा, और सोजा तो आराम से लेज़ जा, और मैं बाहर सब को बता दूंगी कि तेरी तबियत खराब है, हां? बहू! दुग्गा मा की आर्तिकाज समय निकला जा रहा है! जल्दी आओ ना! वो बांडिता की तबियत खराब है, तो वो आर्ति करने नहीं आएगी और कल जो कुछ भी हुआ इस हवेली में वो फिरसे ना हो इसलिए मैं रोय चौधरी पडिवार की बरी बहु आजार्ति करोंगी विहारी! आज ही के दिन तेरा महीना लगना तेरे लिए श्राप और मेरे लिए वर्दान है बांडिता आज तेरी दुरका माने तेरा नहीं मेरा साथ दिया है अब इस घर पे मैं राज करूंगी तू नहीं आरती लीजी ए आरती लीजीए आरती लीजीए रुक की मिला, क्या आप करूँ, क्या से रुक हो खुन का आना? मा, आर्थी. पर धाई हो संपुर्ना, अपने पहले जीत की. अब मुझे यकिन हो गया है, कि अगले तीन चार दिनों में, तो इस हवेली की रानी तो बनी जाएगी. आप सम्हालिये, मैं बॉंदिता को कपड़ा दिखा आती हूँ, में नहीं, कोई सर्वत नहीं है. उसे सहे ने दे थोड़ा दर्थ, दर्थ से थोड़ा तर्पेगी, तो अच्छा ही होगा न? कब तक यह सी रहूँ? और जतना करपेगी, उतना डरेगी. फिर तेरे हर बात मानेगी बॉंदिता, समझी? कुछ नहीं हूँ, बस कुछ मिंटों में सब साफ हो जाएगा, हम इसे सोख कर साफ करेंगे. इसे देखो, यह है रूई. और यह होगा जादू. पांच तक गिनू? एक, दो, तीन, चार, पांच. देखा बंदर्था, कैसे इस रूई ने सारी स्याही को सोख लिया? यही इस रूई की खासियत होती है. प्रा समझे। यही समझे कि प्रकृति ने कितने सारे प्रकृति उपाए दिये हमें. जरूरत है, तो बस हमें उन्हें समझने की. अभी तक आई क्यो नहीं बंदर्था? इतनी देर हो गई है. मैं वो मूरत हूँ ये दुनिया जिसे तराजू में तोले। शोई बन कर कापती हूँ चार तरप है शोले। सहमी सहमी मेरी आशा सरा भी आँख न खोले। ये वो दलडल है कि जिसे तू निकालेगा मुझे को। तू ही रक्षक, तू ही साती मेरा। connects with us. श… शाहदार ही है, पर…. तू ही मैं दंए बात निहीं करू अउससे. मालीच, वाशा उा, शाहिक है? कोईली आई है साथ में चोटे मालिक कोई जा रही है अब चोटे मालिक वो गाहूं जा रही हूँ दो तीन दिन में वापस आ जाओंगी त्रीक हान रहे गई बहुंता आप जा थरी देखना पड़ेगा बॉन्दिता बॉन्दिता तयार हो गई हो तुन बॉन्दिता स्कूल जाना है ना आज दर्वासां क्यों बन किया है बॉन्दिता बॉन्दिता तुम जानती हो ना मैं पहले से गुस्सा हूँ और इम्तहान मत लो मेरा प्लीज बॉन्दिता धर्वासां खोलो वरना मैं धर्वासा तोड़ दूंगा नहीं बॉन्दिता धर्वासा तुम जानती हो मैं क्या कर सकता हूं नहीं बढ़ी पपर उखे! दर्वाज़ा क्यों नहीं खोड़ रही हो, बहुंदता? बहुंदता, मैं में गुष्टा नहीं हूँ, मैं शानत हूँ. जितना हो सके ना, दूर है आदमी से, इस समये किसी पुरुष का साया नहीं पढ़ना चाहिए तुछ पर, और नहीं तेरा साया पढ़ना चाहिए किसी पुरुष पर? क्या हुआ बहुता, दर्वाज़ा? बहुता, तुम्हें से पीछे क्यों जो उल्टा क्यों चल रही हुए बहुता? समालो, बहुता, बहुता क्या है बहुता, कुछ तो कोलो, कुछ बताओ तो सही प्लीज पती बाबो, बहुता है मेरा अब चाहिए थोड़ा राम कर लूँगी तो ठीक हो जाओंगी मैं ठीक है, अराम करेंगे, कहीं नहीं जाएंगे, स्कूल भी नहीं जाएंगे लेकिन अगर शाम तक ठीक नहीं होए तो डॉक्टर को बुला लेंगे बची बाबो, दॉक्ते बाबो को मत बुलाएंगे अठीक है, अरे, बहु कह रही है, नहीं बुलाएंगे डॉक्तर को घर पर ही आराम करेंगे, ठीक हो जाएंगे मैं जानता हूँ, इस घर की बहु की जाँच अगर डॉक्तर करें तो आप असल नहीं करेंगे लेकिन आपकी इन परमपराओं का मैं कुछ नहीं कर से अरे, आप इसमें बात परमपराओं की कहां से आ गई, हमने कब कहा की परमपराओं हराम करने देते हैं भी बहुन देता को चारों की लडाई हम बाद में लड़ सकते हैं हराम करो बहुन देता, बॉक्तर को बिलाएंगे शाम को अगर ठीक नहीं होतो अरोट अरोट आप तो मेरी दोस्त हो ना दुक्का माँ आप मेरी अपने हो आर परिशानी में साथ देती हो मेरा तो क्यों दिया आप ने हशार में मुझे जिसके कारण आपके पास में आ सकती है अपको पतर किती डली है मैं अधार जादा कूल बेड़ से चाट भी जा सकते है मेरे जह होगा अगर मुझे से जो गया तो क्या होगा अगर दूरा अश्मान में जाकर तारा बंदी में तो मेरी नाय को पूर्ट्र मा लेगा तो क्या रखेगा मेरे बती बागू का क्या होगा मेरी माँ का अधारा जारा से भी जूड़ लगती है मुझे तो कित्मार होगती है मेरी माँ तो क्या पूर्ला में चाट्च मेरी माँ को अगर मामे के अगर दो इस परशानी माँ कि अगर मेरी माँ पास्ट्रा कर बात नहीं कर सकती मैं पर अपनी मा को चिद्धी लगकर अपनी सामस्या का है तो डुल सकती मुझें ना मैं मेरी सबसे प्यारी माँ कहा है तो कैसी है तो आज बहुत खब्राई हुए है तेरी पूर्मिता कर तो अपनी बांदथा के पास होती खूद में इठा सकती अपनी बांदथा को प्यार से सर को सहला सकती के सकते के शुंधा मत खर बॉन देता साथ जी हो जाएगा मैं चानते हूं कि मां कित्ते भी दूर हो हमेशा जूरे रहती है इसले आसो आदू हो कि तेवित वह सुफव फोगनां लड़ा हूं कर दो बुआ कर दो कि था ? मा यहां मेरे आशु की बेरते होंगे ? कर दो तेरो आके भी तोखी निवा जाती मुंदी नमा तो तो जहां पर दो हो श्रुबस पासा जाना प्नी मुंदी पाके तेरी महोत याद आरिया मुंदी नमा मुंदी नम मुझे बिहारी बाबु से शादी नहीं कर ली मा ने कहा बड़े मालिक को मेरे लिए सानुबती है इसलिए चिप तो गई हो गारी में पर आगे इंसे बात करने के हिम्मत में हो रही पर कोशिस तो करनी होगी जैसे आगी काड़ी रुगेगी मैं उनसे बात कर लोगी और मादद देरा लूँजे हटो सामने से कर देरा लूँजे रुजे पुच्छे पुच्छे क्या होगे बनुच्छे कह ऑगे अ ऑदी अ की मारों को मार्ती है क्या आइ क्यान क्या धजूकर मेरी भी जजु पहुँ से भी पहुँ पस्यों से बहुँ से खुब के यह अजू के लगते हुआगी कि लोगते हैं। कि वी चुटए कि लूगते हैं। अपने पोड़ता से बहुत प्यार कुरती है नदो, तो जल्दी से फिर पूरा करके मेरे पास आजाना मा, तेरे साथ की, तेरे प्यारा हिम्मत की बहुत जरूरत है तेरे बानिता को. कि एम्मत की जरूरत है आके मेरे बानिता है अपने एपने डाया मेरे फिल्दी से एपने टूरत है विल्मत की बहुत नगला।